नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। फाइनली दोस्तों, Bihar DElEd spot admission 2022-24 के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कब से कब तक आप स्पॉट एडमिशन ले सकेंगे और कैसे लेना है, क्या इसके लिए आवेदन करना होगा, वो सारी जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए लास्ट तक बने रहिए। नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। फाइनली दोस्तों, Bihar DElEd spot admission 2022-24 को लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जा चुका है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे स्पॉट एडमिशन आप सभी कैसे लेंगे और कब से कब तक ले सकेंगे, क्या इसके लिए ऑनलाइन आवेदन भी करना होगा, तो वो सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आप सभी को देने वाले हैं। तो हमारे साथ लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये स्पॉट एडमिशन को लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। इसमें साफ साफ मेंशन किया गया है कि 17 दिसंबर तक तो तीसरे चरण की नामांकन प्रक्रिया चली है। इसके बाद स्पॉट एडमिशन जो रिक्त सीटें बच गई है उन सीटों पर दिनांक 23 दिसंबर से लेकर 30 दिसंबर 2022 तक नामांकन की प्रक्रिया चलेगी, जो स्पॉट एडमिशन के नाम से जानी जा रही है। तो जिसके माध्यम से अभ्यर्थी संबंधित प्रशिक्षण महाविद्यालय में रिक्त सीटों पर जो है नामांकन ले सकेंगे। अब इसके लिए कौन कौन से अभ्यर्थी पात्र होंगे और इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन भी करना होगा, वो चीज़ें भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले समझ लीजिए, वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा C A F common application form भरा गया था और ऑनलाइन पेमेंट भी आपने भुगतान किया था, किंतु किसी भी राउंड में आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था, समझ गए, आपने आवेदन किया था और कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था, तो आप स्पॉट एडमिशन में अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी चीज़ें, वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने प्रथम चयन सूची या दूसरे चयन सूची या तीसरे चयन सूची में संस्थान आवंटित हुआ था, कॉलेज मिला था, उसके बावजूद भी आपने नामांकन नहीं लिया था, तो ऐसे अभ्यर्थी को भी मौका दिया गया है, आप नामांकन ले सकते हैं। इसके लिए आपको अप्लाई करना होगा। इसके बाद देखिए, जारी की गई प्रथम चयन सूची या दूसरी या तीसरी के आलोक में आवंटित महाविद्यालयों में नामांकित अभ्यर्थियों को किसी भी परिस्थिति में स्पॉट एडमिशन का अवसर प्रदान नहीं किया जाएगा। मतलब जो नामांकन ले चुके हैं फर्स्ट या सेकंड या थर्ड राउंड में, उनको मौका नहीं मिलेगा। बाकी जिन्होंने अभी तक नामांकन नहीं लिया है किसी भी तरीके से अप्लाई करने के बाद, तो आप जो है स्पॉट एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए, विभिन्न संस्थानों के रिक्त सीटों का विवरण जो है इस वेबसाइट पर जारी किया जाएगा 22 दिसंबर को, ठीक है। 22 दिसंबर को सीटों की संख्या जारी की जाएगी और 23 से जो है अप्लाई शुरू हो जाएगा और तुरंत अप्लाई करेंगे, तुरंत एडमिशन लेंगे, तो वो चीज़ें हम आपको आगे बताएंगे। इसके अलावा जो है दोस्तों, नीचे आएंगे तो वैसे अभ्यर्थी जो नामांकन इच्छुक हैं तो स्पोर्ट एडमिशन के लिए क्या-क्या प्रक्रिया है, किन-किन प्रक्रिया से गुजरना होगा, अनुसरण करना होगा, वो चीज़ें समझ लीजिए। तो इच्छुक अभ्यर्थी जिस संस्थान में नामांकन लेना चाहते हैं उससे संबंधित या उसके संबंध में सर्वप्रथम समिति के पोर्टल पर जाकर के आपको रिक्त सीटों की संख्या देखना है। जैसे कि हम आपको बोलेंगे कि आप इस कॉलेज में एडमिशन लीजिए, तो आप क्या करेंगे, उस कॉलेज का जो रिक्त सीटों का विवरण है इस वेबसाइट पर जाकर के आप जो है चेक करेंगे, ठीक है। ये जो है बाईस दिसंबर को जारी किया जाएगा, कहाँ पर कितनी सीटें खाली है। इसके बाद देखिए दोस्तों, जब आप सीटों की संख्या पता कर लिए तो अब क्या करेंगे, उस कॉलेज में नामांकन लेने के लिए आपको क्या करना होगा, लॉगिन करना होगा और अपने बारकोड नंबर के माध्यम से स्पॉट एडमिशन हेतु सी ए एफ फॉर्म आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। आपको उस कॉलेज को चॉइस में डालना है, इसके बाद वो फॉर्म आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आपको किसी भी तरीके से ऑनलाइन शुल्क जमा करने की ज़रूरत नहीं है। बात देखिए दोस्तों, स्पॉट नामांकन की प्रक्रिया हेतु उन अभ्यर्थियों को जिनका नामांकन किसी भी संस्थान में नहीं हुआ है, उसके लिए समिति के पोर्टल पर intimation letter, spot intimation letter आपको डाउनलोड करना होगा, ठीक है। तो सी ए एफ एप्लीकेशन फॉर्म आप डाउनलोड करेंगे और इंटीमेशन लेटर डाउनलोड करेंगे, जो स्पॉट इंटीमेशन लेटर करके आपको मिलेगा। इसके बाद देखिए, जिस संस्थान में आपने आवेदन किया अभी या नामांकन को इच्छुक हैं, वहाँ संगत अभिलेखों के साथ निसंदेह जो आपको जो है उपस्थित होकर 24 से लेकर 30 तक आपको क्या करना है, नामांकन करवाना है। 23 से लेकर 30 तक आप अप्लाई करेंगे और 24 से लेकर के 30 तक आप जो है नामांकन करवाएंगे। मतलब एक तरफ आप अप्लाई करेंगे और दूसरी तरफ आपका नामांकन भी हो सकेगा। इसके बाद देखिए, विधि महाविद्यालयों द्वारा यह सुनिश्चित किया जाएगा कि वहां पहुंचने वाले अभ्यर्थी पात्र हैं या नहीं है, वो सारी चीज़ें वो अपने तरीके से जो है सुनिश्चित कर लेंगे, ठीक है। साथ ही जैसे तैसे नामांकन होता जाएगा उसका अपडेशन भी प्रत्येक दो घंटे पर अपलोड भी किया जाएगा कि हाँ इस कॉलेज में दो घंटे में इतनी नामांकन हो चुका है या अभी भी सीटें खाली है या नहीं खाली है, वो हर दो घंटे बाद अपडेट की जाएगी। तो आपको बार बार चेक करते रहना होगा कि कहाँ पर कितनी सीटें खाली है अप्लाई करने से पूर्व, ठीक है। इसके अतिरिक्त अपने सूचना पट पर भी स्पॉट एडमिशन से रिक्त सीटों की संख्या जो भी है वो सारी चीज़ें विवरण जो है दो दो घंटे पर आपको चेक करते रहना है, चूँकि दो दो घंटे पर यहाँ पर अपडेट भी की जाएगी ताकि ताकि रिक्त सीटों की संख्या में संबद्धता में जो है यहाँ पर कोई भी दिक्कत न हो। दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कि पांचवा पॉइंट दिया गया है कि संबंधित प्राचार्य जो है पोर्टल पर 31 दिसंबर 2022 तक जो है वो नामांकन की सूची अपलोड करेंगे ही करेंगे। इसके अलावा चौथा पॉइंट में एक बार फिर से मेंशन कर दिया गया है कि कौन-कौन अभ्यर्थी एलिजिबल हैं, वैसे हम आपको पहले भी बता दिए हैं।
जिन्होंने प्रथम चयन सूची या दूसरी चयन सूची या तीसरी चयन सूची में अलॉट होने के बाद भी नामांकन नहीं लिया था, अलॉट होने के बावजूद भी नामांकन नहीं लिया था, उन अभ्यर्थियों को जो है सूचित किया जाता है कि चयन होने के बाद किस बाद नामांकन नहीं लेने के कारण उनका अभ्यर्थित्व रद्द कर दिया गया है। इस बात का आशय जो है पहले भी सूचना में प्रकाशित की गई थी, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पर इन अभ्यर्थियों को एक मौका दिया गया है। वह पुनः जो है किसी भी संस्थान में अगर नामांकन लेना चाहते हैं तो आपको जो है पोर्टल पर जाकर रेफरेंस नंबर डाल करके आपको स्पॉट एडमिशन के लिए अप्लाई करना है। सी ए एफ एप्लीकेशन फॉर्म जो है डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद स्पॉट इंटीमेशन भी डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जो है आप संबंधित महाविद्यालय में जा कर के नामांकन ले सकेंगे। तो आशा करते हैं आपको पूरी जानकारी मिली होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।